आज के इस video पर हम दो नए indicators को सीखेंगे और ये अभी तक की सबसे शॉर्टेस्ट video होने वाली है क्योंकि दो मिनट में हम दोनों indicators को कवर कर लेंगे। हमने सीखा था डबल ई में, अगला है Ease of movement indicator. ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। अगर आपको इन्वेस्टिंग करनी है किसी स्टॉक्स में लॉन्ग टाइम के लिए तो आप इस indicator का यूज़ कर सकते हो एंट्री के लिए। कैसे यूज़ करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको एक टूल की ज़रूरत पड़ेगी जिसे ट्रेंड लाइन कहा जाता है। तो ये वाली टूल को आप यूज़ कर सकते हो, ट्रेंड लाइन का यूज़ कर सकते हो। आपको क्या करना है, यहाँ पे जीरो लाइन पे आपको यहाँ पे indicator में जीरो लाइन दिखाई दे रहा होगा, तो जीरो लाइन के बीचों बीच आपको एक ऐसा लाइन ड्रॉ कर देना है। अब आपको कैसे फॉलो करना है, आपको लॉन्ग टाइम इन्वेस्ट करना है किसी भी स्टॉक्स में तो आपको डेली टाइम फ्रेम सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या देखना है, जब भी ये लाइन जीरो लाइन के ऊपर जाती है वहाँ पे आपको एक बाइंग का सिग्नल मिलता है और जब तक ये लाइन जीरो लाइन के ऊपर रहती है तब तक आपको यहाँ पे एक रैली दिखती है, यानी कि स्टॉक्स आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। और जब भी ये जो indicator की लाइन है वो जीरो लाइन से नीचे आती है तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा करेक्शन देखने को मिलता है, यानी कि स्टॉक्स नीचे जाता है। अगर ऐसा होता कि यहाँ से ये लाइन लगातार जीरो लाइन के नीचे ही रहती तो आपको यहाँ पे एक डाउनफॉल भी देखने को मिलता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पे indicator में क्या हुआ है, indicator की लाइन वापस से जीरो लाइन से ऊपर चली गई और ये ऊपर ही बनी रही। मतलब यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे जो प्राइस है वो भी ऊपर थी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको फॉलो कर सकते हो। जब भी जीरो लाइन के ऊपर जाती है आपको बाइंग सिग्नल मिलता है, जब भी जीरो लाइन के नीचे जाती है आपको यहाँ पे सेलिंग सिग्नल मिलता है। तो सिंपल सा indicator है, इसी तरीके से इसे सब सभी फॉलो करते हैं। चलिए ये indicator I hope आपको समझ में आ गया होगा, काफ़ी सिंपल है और ज़्यादा कुछ नहीं है इस indicator के अंदर। चलिए नेक्स्ट indicator की बात करते हैं। अगला indicator है यहाँ पे हमारा, चलिए देख लेते हैं कौन सा है, Elder force index. Elder force index indicator आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, तो इसे भी आप उसी तरीके से फॉलो कर सकते हो जैसे कि हमने अभी इससे पहले वाले indicator की बात की। इसे भी आप लॉन्ग टाइम में ही यूज़ कर सकते हो। अगर आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है किसी स्टॉक्स में तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे भी देखो आपको एक जीरो लाइन देखने को मिल रहा होगा, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा दूँ। ये देखो एक जीरो लाइन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो इसे भी कुछ इसी तरीके से आप फॉलो कर सकते हो। जब भी ये जो लाइन है वो जीरो लाइन के ऊपर निकलती है तो यहाँ पे आपको एक बाइंग सिग्नल मिलता है, जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो और यहाँ पे देखो, ठीक है। यहाँ पे तो आपको एक सेलिंग सिग्नल मिला है। तो जब भी ये लाइन जीरो लाइन के नीचे जाती है तो आपको सेलिंग सिग्नल मिलेगा, जब भी ये लाइन जीरो लाइन के ऊपर जाती है आपको एक बाइंग सिग्नल मिलता है। तो हर जगह पे आप यहाँ पे चेक करके देख सकते हो। अब देखो कोई भी indicator आप यूज़ करो साइडवेज मार्केट में काम नहीं करती है। अगर आपको पता चल जाए कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है, जैसे कि अगर आपको पता चल जाए कि मार्केट में आप ट्रेंड है और उसके बाद आप indicator को देखते हो और वहाँ पे आपको indicator में भी सिग्नल मिल रहा है कि यहाँ से बाइंग कर सकते हो आप और आप सेलिंग कर सकते हो, कोई भी सिग्नल आपको मिले तो वहाँ पे जो indicator है वो परफेक्ट काम करता है, उस, उसकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है। तो सिंपल है, ये indicator भी आप इसी तरीके से फॉलो कर सकते हो। कैलकुलेशन में हम नहीं जाएंगे क्योंकि कैलकुलेशन वगैरह की हम बात नहीं करेंगे। कैलकुलेशन मतलब indicator कैसे बना है, क्या-क्या चीज़ें फॉलो करता है indicator, ये सब की हम बात नहीं करेंगे। कैलकुलेशन के हम बात तब करते हैं जब indicator हंड्रेड परसेंट या फिर नाइन्टी परसेंट एक्यूरेट होता, क्योंकि कोई भी indicator नाइन्टी परसेंट या फिर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता, इसीलिए कैलकुलेशन की बात करने की भी ज़रूरत नहीं है। सो indicator का काम है सिर्फ इंडिकेट करना कि प्राइस का मूवमेंट क्या हो सकता है। सो, इसी तरीके से indicator को देखा जाता है और आप इस indicator को देखकर लॉन्ग टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो, किसी भी स्टॉक्स में अपना पैसा लगा सकते हो इस indicator को यूज़ करके। तो एल्डर फोर्स इंडेक्स को हमने सीखा और अभी भी यहाँ पे बहुत सारे indicators बाकी है, तो सभी को हम सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप, सिंपल और आसान भाषा में सीखेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video पर।